परिचय राज और अमर ड्राइंग रूम में बैठे हैं। राज अपनी मन पसंद पुस्थक पढ़ रहा है। तथा अमर कोई कारे कर रहा है। अमर मैं तुम से कुछ पूछना चाहता हूँ। आखिर ये कैलिकुलेटर कैसे कारे करता है। ये सभी उत्तर सही सही कैसे दे देता है। आराज मैं तुम्हें बताता हूँ। कैलिकुलेटर डायोडों के जुडने पर कारे करता है। डायोड एक अर्धचाली की ये प्रक्रम है तथा इसे on-off करने के लिए प्रयोग किया जा सकता है जब किसी डायोट को किसी विशेश प्रकार से पैवस्थित किया जाता है तो वह विशेश्ट परिडाम देता है धन्यवाद अमर मुझे कैलकुलेटर की आधारभू संकल्पना समझ में आ गई है छात्रो आज हम अर्थिचाला के लेक्ट्रोनिक के बारे में विस्तार से अध्यान करेंगे उद्देश इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे ठोसों में उजा बेंड के बारे में जानना अचालकों अर्थिचालकों तथा धातों को परिभाशित करना आंतरिक तथा बाहे अर्धिजालक को समझना N प्रकार तथा P प्रकार के अर्धिजालक को परिभाशित करना P N जंक्षन को समझना अर्धिजालक डायोट का वणन करना अगरित तथा पस्च बायस जंक्षन डायोट का विशलेशन करना P-N junction diode के V-I गुणों का विशलेशन करना Rectifier को परिभाशित करना और Gena diode की व्याख्या करना ठोसो में उर्जा बैंट परवाणू में इलेक्ट्रोन किसी निश्चित नियम के अनुसार विविद कोशों में वित्रित होता है तथा उन्हें निश्चित डिस्क्रीट उर्जा मान रखने की अनुमति होती है ग्राहे उर्जा के मान को प्राया उर्जा इस्तर डाइग्राम पर दर्शाया जाता है हम उर्जा इस्तर के लिए बैंड निर्मान पर विचार करेंगे जो संयोची इलेक्ट्रों द्वारा ग्रहन किया जाता है तथा इसके अगले स्तर पर भी विचार करेंगे ऐसा माना जाता है कि क्रिस्टल में पर्मानों के बीच की दूरी धीरे धीरे अनंद से घटकर आर नॉट हो जाती है जो तुलियांक के संगत नहीं है संयोची बैंट संयोजक्ता बैंट उर्जा इस्तर का संयोची बैंट है जो क्रिस्टल में पर्मानों से बधे संयोची इलेक्ट्रों में होता है रिक्ती अंतराल संयोजक्ता बैंट के उपर उर्जा का क्षेतर जिसमें इलेक्ट्रों नहीं पहुंच सकता है चालन बैंड रिक्ती अंतराल के ठीक उपर उर्जा के स्थर जो क्रिस्टल के चालक इलेक्ट्रोन द्वारा ग्रहन किया जाता है ये इलेक्ट्रोन गती करने के लिए मुग्द होते हैं तथा विद्धितक शित्र में अपनी उर्जा बढ़ा लेती हैं अचालक अर्थचालक तथा धात्वें ठोसों के बैंड सिध्धान्द के आधार पर ठोसों को अचालक अर्थचालक तथा धात्वें के रूप में वर्की क्रेट किया जाता है अचालक सेयोजक्ता बैंड पूर्टा भरा होता है तथा चालन बैंड दूर होता है इस प्रकार के पदार्थों का अच्छा उधारन हीरा है इसके च्छै इलेक्ट्रोन वोल्ड की रिक्ती अंत्राल होते हैं सभी संयोजक्ता इलेक्ट्रोन से संयोजक आबंद के निर्मान में भाग लेते हैं तथा विद्ध के चालन के लिए कोई उपलब्द नहीं होते हैं अर्दचालक संयोजक्ता बैंड पूनता भरे होते हैं तथा चालन बैंड इसके निकट होते हैं इस प्रकार के पदार्थ का उधारन है सिलिकन इसके एक दशमलव एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट के रिक्ती अंतराल होते हैं परम ताप पर ये अचालक की तरहा कारे करता है किन्तु कमरे के ताप पर इलेक्ट्रॉन का एक छोटा भाग परमानों के तापिये परिवर्तन से काफी उर्जा प्राप्त करता है ताकि वो चालन बैंड में गती कर सके ताप के बढ़ने के साथ अर्द चालकों की चालकता बढ़ती है धातुएं संयोजक्ता बैंड अंशता भरे होते हैं ये संयोजक्ता तथा चालन बैंड का एक दूसरी के ऊपर अतिव्यापन होता है इस प्रकार के पदार्थ का उधारण सोडियम है जब सोडियम क्रिस्टल से होकर विद्धित क्षेत्र पर आरोपित किया जाता है तो संयोजक्ता बैंड में स्थेत इलेक्टौन उच्चतर उर्जा इस्थर में उपस्थेत इलेक्टौन की तरहा उर्जा की छोटी मात्रा ग्रहन करते हैं इस प्रकार के पदार्थ विद्धित के सुचालक होते हैं सुचालक में अंशता भरे हुए संयोजक्ता बैंड भी चालन बैंड होते हैं आंतरिक अर्धिचालक आंतरिक अर्धिचालक वे हैं जिनमें अशुद्धियां उपलग्द नहीं होती हैं तथा इसलिए परिशुद्ध अर्धिचालक कहलाते हैं ऐसे अर्धिचालकों में कुछ क्रिस्टल दोश उपस्तित हो सकते हैं जब अर्धि-चालक को शुने केल्विन ताप पर लाया जाता है तो ये अचालक की तरहा फैवरिहत होता है तथा उच्छे ताप पर संयुझ जख्ता बैंड से चालन बैंड में उलेक्टरोनों के तापिये उत्तिचन के कारण चालन करता है उधारण, जर्मेनियम तथा सिलिकन चलिए सिलिकन पर विजार करते हैं जिसके चार सेयोजकता इलेक्टरॉन है ये चार सहसेयोजी आबंद बनाते हैं सहसेयोजक आबंद बनाने में जो इलेक्टरॉन भाग लेते हैं उसे सेयोजकता इलेक्टरॉन कहते हैं यदि कुछ उजा दी जाए तो सहसेयोजक आबंद टूट जाते हैं इलेक्टोन बाहरा जाते हैं तथा मुक्त रूप से विचरण करते हैं जिसके परिणाम सो रूप सहसेयोजक आबंद में रिक्तिस्थानों का निर्मान होता है ये धनावेश्वाहक के रूप में जहने जाते हैं तथा इन्हें फोल कहते हैं सहयोजक आबंद में चालन इलेक्टोनों की संख्या रिक्तिस्थानों की संख्या के बराबर होती है बाहे अर्थचालक बाहे अर्थचालक वो होते हैं जिनमें अशुद्धियां बड़ी मात्रा में उपलब्द होती हैं अशुद्धियां तृतिये ग्रूप या पांचवे ग्रूप के तत्व हो सकती हैं बाहे अर्धचालकों में उपस्तित अशुद्धियों के आधार पर उन्हें दो प्रकारों में विभाचित किया जाता है। N प्रकार के अर्धचालक जब किसी शुद्ध अर्दचालक क्रिस्टल में पेंटा सैयोजी अशुद्धी को मिलाया जाता है तो ऐसे क्रिस्टल को N प्रकार के अर्दचालक कहते हैं। पी प्रकार के अर्धिचालक जब किसी अर्धिचालक क्रिस्टल में तृतिये ग्रूप के तत्व को मिलाय जाता है तो ऐसे क्रिस्टल को पी प्रकार के अर्धिचालक कहते हैं. N प्रकार के अर्धिचालक सिलिकन क्रिस्टल को सुचालक बनाने के लिए इसके क्रिस्टल समझना में आर्सेनिक, एंटिमनी या फॉस्फोरस जैसे अशुद परमाणों को मिलाया जाता है इन परमाणों के बाहतमकोश में पांच सहसेयोजी इलेक्ट्रॉन होते हैं जो दूसरे तत्वों के परमाणों से जोड़कर पेंटा सहसेयोजगा बंद का निर्माण करते हैं जब विद्ध वोल्टेज आरोपित करते हैं, तो ये चार इलेक्ट्रोन अन्य सिलिकन परमाणों से मिलकर बंद बनाते हैं, तथा एक इलेक्ट्रोन विचरन करने के लिए मुक्त रह जाता है। एन प्रकार के पदार्थ कहते हैं, जिसमें एलेक्ट्रोन को प्रभावी वाहग तथा परिणामी होल को आप्रभावी वाहग कहते हैं। अशुद्धी को डालते हैं, जैसे कि एलियूमिनियम, बोरौन अथवा इंडियम। बाहितम सह संयोजक बंद में केवल तीन संयोजी इलेक्ट्रोन उपस्तित होते हैं, अर्थात चतुर्थ आबंद का निर्मान नहीं हो सकता है। ये अर्थजालक पदार्थ को प्रचुर आवेश वाहग प्रदान करता है, जो क्रिस्टल की सनचना में होल कहलाता है। जो कि प्रतेक अशुद्ध परमानों होल का निर्मान करता है, त्री संयोजी अशुद्धी प्राया क्राहक के रूप में रसित है। चालन में मुख्धा धन आवेश वाहग होते हैं, जिससे पी प्रकार की पदार्थ बनते हैं। तथा धन होल को मुक्के वाहग कहते हैं, जबकि मुक्द इलेक्ट्रॉन को निम्न वाहग कहते हैं। अर्द चालकों के उधारण चलिए अर्द चालकों का एक उधारण लेते हैं। अर्द चालक के उलेक्ट्रॉन होल सांदरण 6,10 की घात 8,30 मीटर होती है। इसमें निश्चित अशुद्धी मिलाने पर उलेक्ट्रॉन सांदरण 8,10 की घात 12,30 मीटर हो जाती है। चलिए विलियन को देखते हैं। जब इलेक्ट्रॉन सांदरण बढ़ता है तो ये एन प्रकार के अर्द चालक होते हैं। हम जानते हैं कि एन आई की घात 2 बराबर एन ए तथा एन एच का गुणन फल जहां एन आई आंतरिक वाकूं का सांदरण है। एन एच होल का सांदरण है तथा एन ए इलेक्ट्रोन का सांदरण है। अधा एन एच बराबर एन आई की घात 2 बटा एन ए मानु को रखने पर हमें एन एच बराबर 4.5 गुणा 10 की घात 4 प्रती घन मीटर। अधा नया होल सांदरण 4.5 गुणा 10 की घात 4 प्रती घन मीटर है। अशुद्धी मिलाने से उर्जा अंतराल घटता है। पी-एन जंक्षन यदि डोनर अशुद्धियों को एक तरफ से लाया जाए तथा ग्रहक अशुद्धियों को अर्थ चलक पदार्थ के शुद्ध क्रिस्टल की दूसरी ओर से लाया जाए तो पी-एन जंक्षन का निर्मान होता है। टोनर आयन को घन आवेश चिन से इंकित किया जाता है इसके बाद अशुत परमाणू इलेक्टरौन प्रतान करता है ये धन आवेश बन जाता है धारा कायन को रिन चिन से प्रतशित किया जाता है इस परमाणूं द्वारा इलेक्ट्रॉन ग्रहन करने के बाद ये रिण आवेशित बन जाता है आरंब में P प्रकार के पदार्थों में प्रचुर मात्रा में होल होते हैं तथा N प्रकार के पदार्थों में प्रचुर इलेक्ट्रॉन होते हैं पीक्षित्र में होल जंक्षन की दाई और विसरित हो जाते हैं तथा एनक्षित्र में इलेक्ट्रॉन जंक्षन की बाई और विसरित हो जाते हैं तथा पीक्षित्र में होल से जुड़ जाते हैं। प्रतेक ऐसे विस्रन स्युक्मन घटना के लिए जंक्षन की बाईं और रिण आवेश को प्राप्त करते हैं तथा दाईं और धन आवेश प्राप्त करते हैं, जिसके परिणाम सरूप जंक्षन के आर पार एक विद्धत क्षेत्र उत्पन्न होता है. जोगी जंक्षन के क्षित्र में चालक आवेश कम होते हैं इसे रिक्ती क्षित्र अत्वा अंत्रिक्ष आवेश क्षित्र कहते हैं इलेक्ट्रों को एनक्षित्र से पीक्षित्र में विश्रित करने के लिए इलेक्ट्रों को ईवी नॉट उर्जा की उचाई को प्राप्त करना अवशक है Hull को भी P क्षेतर से N क्षेतर की ओर विस्रित होने के लिए समान उंचाई की ओर्जा प्राप्त करना अवशक है अर्दिचालक Diode अर्दिचालक डायोड किसी बाहे वोल्टेज के अनुप्रयोग के लिए सिरों पर धातु से संपरकित P अंचंचन है ये दो सिरों वाला प्राक्रम है सिरे पर तीर कर निशान प्राक्रम के P प्रकार के टर्मिनल के संगत होता है तथा आसान धारा प्रवाह की दिशा को इंकित करता है ये धारा को एक ही दिशा में प्रवाहित करने के लिए निम्न प्रतिरोध युक्त दूई टर्मिनल वाला विद्वतियंद्र है तथा दूसरी दिशा में प्रतिरोध उच्च होता है किसी डायोट का सबसे सामानकार है कि वो विद्धुधारा को अग्रिदिशा में प्रवाहित होने देता है जबकि पश्च दिशा में अफरोध करता है अग्रिदिशिक पायस जंक्शन डायोट जब किसी डायोट को अग्रिदिशिक बायस अवस्था में जोडते हैं तो N प्रकार के पदार्थ में एक रिन वोल्टेज आरूपित होता है तथा P प्रकार के पदार्थों में धनात्मक वोल्टेज आरूपित होता है यदि ये बाहिव वोल्टेज अवरोधक से अधिक होता है तो पश्च अवरोधक पर नियंतरण हो जाता है तथा धारा प्रवाहित होने लगती है अगर बाय सवस्था पी एन जंक्षन से होकर निम्न प्रतिरोध पत को प्रदर्शित करती है जो बायस वोल्टेज में केवल लगू वृध्धी के साथ डायोट से होकर बहुत उच्च विद्ध धारा को प्रवाहित होने देती है रिक्ती स्थर के कारे द्वारा जंक्षन अथ्वा डायोट से होकर वास्तवी का वरोध अंतर को अचर रखा जाता है रिन वोल्टेज इलेक्ट्रोन को जंक्षन की ओर अग्रिसर करता है या वहां से विकर्शित करता है तथा उन्हें अतिव्यापन के लिए उर्चा देता है तथा धन वोल्टेज द्वारा जंक्षन की विपरी दिशा में आ रहे होल से जोडता है जंक्षन डायोट पर अग्रे दिशिक बायस वोल्टेज के अनुप्रयोग से रिक्ती स्थर बहुत पतला तथा संकीन हो जाता है जो जंक्षन से होकर निम्ण अवरोत को प्रदर्शित करता है इस प्रकार उच्च वितु धारा को प्रवाहित होने देता है वो बिंदू जिस पर धारा में अचानक व्रित्धी होती है उसे नी बिंदू के रूप में इस थेर आईवी विशिष्ट वक्रद्वारा तर्शाते हैं पश्च दिशिक बायस जंक्षन डायोट जब किसी डायोट को पश्च दिशिक बायस अवस्था में संपरकित किया जाता है तो एन प्रकार के पदार्थ पर धन वोल्टेज आरूपित होता है तथा पी प्रकार के पदार्थ पर रन वोल्टेज आरूपित होता है N प्रकार के पदार्थ पर आरोपिधन वोल्टेज इलेक्ट्रोनों को धन इलेक्ट्रोट की ओर जंग्षन से दूर आकरशित करता है जबकि P प्रकार के सिरे परिस्तित होल रिन इलेक्ट्रोट की ओर जंग्षन के विपरीत आकरशित करता है इसके परिडाम सरूप इलेक्ट्रोन तथा होल के अभाउं में रिक्ती स्थर बढ़ता चला जाता है तथा एक उच्छ प्रतिरोध पत्ध उथपन होता है जो बिलकुल अचालक की तरहा होता है पश्च बाइस अवस्था पी-एन जंक्षन को उच्छ प्रतिरोध प्रदेशित करता है तथा जंक्षन डायोट से होकर बाइस वोल्टेज में वृद्धी के साथ वास्तव में शूने धारा प्रवाहित करता है यदि भी एक बहुत कम धारा जंक्षन से होकर अवश्च प्र पी एंच जंक्षन डायट के वी आईकों अगरे दिशिक बायस में धारा तब तक पहले धीरे धीरे बढ़ती है जब तक गिप डायोट से होकर वोल्टेज किसी निश्चित मान को प्राप्त नहीं कर लेता है विशिस्ट विभाव के बाद डायोट धारा डायोट पायस वोल्टेज के बहुत लगू वृद्धी के वावजूद भी तेरी से बढ़ती है इस वोल्टेज को थ्रे सोल्ड वोल्टेज अथवा नी वोल्टेज कहते हैं पश्च दिशिक बाइस में टायोट के लिए धारा बहुत लगू होती है, तथा बाइस में परिवर्तन के साथ भी हमेशा अचर होती है ये पश्च दिशिक बाइस पर धारा अचानक पढ़ती है, ये वोल्टेज ब्रेकडाउन वोल्टेज कहलाता है वर्धक प्रत्या वर्ती धारा को दिश्ट धारा में रोपांतरित करने के प्राकरम को वर्धन कहते हैं तथा इस रोपांतरन के लिए प्रयुक्त परिपत वर्धक कहलाता है क्रिस्टल डायोड वर्धक के रूप में प्रयुक्त होता है दो प्रकार के वर्धक परिपत प्रियोग में आते हैं अर्ध तरंग वर्धक अर्ध तरंग वर्धक में पत्यवर्ती तरंग के धनात्मक या रनात्मक अर्ध गुजरता है जबकि अन्य अर्ध को रोक दिया जाता है पून तरंग वर्धक पून तरंग वर्धक संपून इन्पूट तरंगों को इसके आउटपुट पर एक अचर धुरुवन पर रुपांत्रित करता है अर्ध तरंग वर्धक प्रत्यवर्ती धारा संकेत जिसका वर्धन होना है उसको step-down transformer के प्रात्मिक सिरों P1 तथा P2 से संपर्कित किया जाता है दुईती एक सिरों में से एक सिरे को junction diode के P क्षेत्र से संपर्कित किया जाता है जब दूसरे सिरे S2 को श्रिणी क्रम में जुड़े load प्रतिरोध RL के साथ N क्षित्र से जोड़ दिया जाता है output voltage को load प्रतिरोध RL से लिया जाता है दुईती एक सिरे S1 तथा S2 से होकर प्रत्यवर्थी input voltage प्रत्यक अर्ध चकरन के बाद धुरवन को परिवर्थित कर देता है input प्रत्यवर्थी voltage के प्रत्थम अर्ध चकर में S2 की तुलना में सिरह S1 धनात्मक होता है इस अर्ध चकर के दौरान डायोड अगरिदिशिक बायस होता है तथा इसलिए डायोड धारा को A से B में प्रवाहित करता है अन्य अर्ध चकरन के दौरान सिरह S1 सिरह S2 की तुलना में रिणात्मक होता है इस अवस्था में डायोड पश्च बायस होता है, तथा ये धारा प्रवाहित नहीं करता है। इस प्रकार धन अर्ध चक्र के लिए लोड प्रतिरोध RL से होकर विभुवांतर होता है तथा रिन अर्ध चक्र के दोरान विभुवांतर नहीं होता है तथा लोड से होकर आउटपूट पलसेटिंग दिश्ट धारा होते हैं. पूर्ण तरंग वर्धक पूर्ण तरंग वर्धन के लिए दो जंक्षन डायोडों का व्योग होता है इसमें दो डायोड D1 तथा D2 होते हैं जिसके N सिरे N1 तथा N2 सिरों से एक दूसरे से जुड़े होते हैं. प्रत्यवर्धी धारा संके तक जिसका वर्धन होना है उसको पावर ट्रांसफार्मर के प्रात्मिक सिरे P1 तथा P2 से जोड़ दिया जाता है. डायोड के पीक शित्रों में P1 तथा P2 को ट्रांसफार्मर के दूथिय सिरे S1 तथा S2 से संपर्कित कर दिया जाता है. आउटपुट को लोड आरल से लिया जाता है दोईतियक S1 तथा S2 से होकर AC इनपुट वोल्टेज से प्रतेक अर्धिचक्र के बाद पॉलेरिटी बदल लेता है इनपुट प्रत्यवर्थी सिगनल के प्रतम अर्धिचक्र में टर्मिनल S1 धनात्मक होता है तथा S2 रनात्मक होता है तब डायोड D1 अगर दिशिक बायस होता है तथा डायोड D2 पश्च दिशिक बायस होता है अता डायोड D1 से जालन होता है जबकि डायोड D2 से नहीं होता है डायोड D1 के कारण धारा की दिशा A से B की ओर होती है दूसरे अर्थचक्र में टर्मिनल S1 रनात्मक है तथा S2 धनात्मक है डायोड D1 पस्चित दिशिक बायस है तथा डायोड D2 अक्रिदिशिक बायस होता है अधा डायोड D2 में चालन होता है जबकि D1 में चालन नहीं होता है डायोड D2 के कारण धारा की दिशा A से B की ओर है अधा, इन्पुट प्रत्यवर्ती धारा सिगनल के लिए और्पुट धारा एक दिशी पलसज सतत श्रिंकला होती है जेनर डायोड जेनर डायोड पस्च दिशिक उचित रूप से मिश्रित क्रिस्टल डायोड है जिसमें breakdown voltage तीज होता है तथा जो breakdown शित्र कारियान वित करता है जब किसी क्रिस्टल डायोड पर पस्च दिशिक पायस क्रांतिक मान के पार बढ़ जाता है तो ये breakdown voltage कहलाता है पस्च धारा एक उच्च मान तक तीजी से बढ़ती है जेनर वोल्टेज मिश्रन की मात्रा पर निर्भर करता है कम मिश्रित डायोड में उच्चतर ब्रेकडाउन वोल्टेज होता है जेनर डायोड के मुख्य कुण है जब इसका अगर बायस किया जाता है तो इसके कुण सामानी डायोड की तरह ही होते है जेनर डायोट हमेशा पश्च बायस होता है जब पश्च बायस होता है तो इसमें से होकर अल्पधारा प्रवाहित होती है ये धारा एक निश्चित क्रांतिक वोल्टेज तक अचर रहती है जिसे टर्न ओवर वोल्टेज कहते हैं तथा धारा तीजी से बढ़ती है क्या आप चानते हैं, कुछ पदार्थों को अर्ध अचालक के रूप में वर्गी क्रेट किया जाता है, इनकी विद्ध चालकता, विद्ध अचालकता के निकट होती है, एक सामान ने अर्ध अचालक का उधारन गेलियम और्सेनाइट है, किसी एलेक्ट्रोनिक युक्ती के लिए सिलिकन दिल की तरह है, आज अधिकांश अर्ध चालक चिप्स तथा टांजिस्टर सिलिकॉन से बना जाता है, जो सिलिकॉन की चालकता को बदल देता है, सारांश आईए, हमने जो कुस्ती का है, उसे संक्षेप में तोहराएं, अर्ध चालक में सेयो जगता बैंड पूरता भरा होता है, तथा चालक बैंड इसके निकट होता है, अर्ध चालक पदार्थ की चालकता ता आंतरिक अर्धिचालक वो पदार्थ होते हैं जिनमें मिश्रण नहीं होता है तथा इसे शुद्ध अर्धिचालक कहा जाता है। पीप्रकार के अर्धिचालकों में हम क्रिस्टल सनचना में त्री संयोजक मिश्रण को डालते हैं जैसे की अलूमिनियम, बोराउन, अध्वा, इंडियम। यदि दाता मिश्रण शुद्ध क्रिस्टल अर्धिचालक पदार्थ के एक तरफ प्रविष्ट होते हैं तथा ग्राही मिश्रण को इसकी दूसरी ओर तो पीएंचंक्शन का निर्बान होता है। एक अर्धिचालक डायोड मूलता धात्विक संपर्क के साथ पीएंचंक्शन है जो बाहिव वोल्टेज के अनुप्रयोग के लिए अंतिम सुरों पर जुड़े होते हैं। प्रत्यवर्ती धारा को दिश्ट धारा में बदलने के प्रक्रम को प्रवर्धन कहते हैं तथा इस रुपांतरन के लिए परिपत को प्रवर्धक कहते हैं। जैना डायोड उचित रूप से मिश्रित एक पश्च पाइस डायोड है जिसमें तेज ब्रेकडाउन वोल्टेज होता है। ब्रेकडाउन क्षित्र में कारे करता है।